लोकसभा चुनाव के परिणाम आने से पहले सट्टेबाजी का खेल शुरू। लोकसभा चुनाव के परिणाम आने से पहले सट्टेबाजी का भी खेल शुरू हो गया है। कौन जीतेगा, कौन हारेगा, इस पर सट्टा लगाया जा रहा है। जिस प्रत्याशी का भाव जितना कम होता है, जीत की संभावना उतनी अधिक बढ़ जाती है।
चुनावों में नेता भाषण देते हैं, जनता वोट डालने जाती है, जनता अपना प्रतिनिधि चुनती है, सरकार बनाती है, लेकिन सट्टेबाज भी सरकार बनाते हैं और बिगाड़ते हैं। सत्ता का सट्टा भी शुरू हो चुका है। चौथे चरण के बाद सट्टेबाज सक्रिय हो गए हैं। हर सीट पर सट्टा लगा रहे हैं। सूत्रों के मुताबिक सट्टेबाज हर जगह सक्रिय हैं। राजनीतिक दलों की हार जीत पर सट्टा लगा रहे हैं। राष्ट्रीय स्तर पर किस पार्टी को कितनी सीटें मिलने वाली हैं, इस पर भी सट्टा खाया जा रहा है। क्षेत्रीय पार्टियों की हालत कैसी रहेगी, इस पर भी सट्टे का जोर चल रहा है। राजनीतिक विश्लेषक अपने अपने ढंग से विश्लेषण कर रहे हैं और सट्टेबाज अपने तरीके से विश्लेषण करने में लगे हैं। सट्टे का बाजार गर्म है। सट्टा बाजार भी चुनाव परिणाम की तरफ इशारा कर देता है। आगरा का सट्टा बाजार भी सक्रिय है। सूत्रों के मुताबिक स्थिति को खंगालना सट्टा बाजार ने शुरू कर दिया है। आगरा लोकसभा पर कोई भाव नहीं है। भाजपा प्रत्याशी प्रोफेसर spsinghbaghel की जीत तय मानी जा रही है, इसीलिए कोई सट्टा नहीं खा रहा है। सट्टा बाजार फतेहपुर सीकरी लोकसभा सीट पर गर्म है। भाजपा प्रत्याशी राजकुमार चाहर और गठबंधन कांग्रेस प्रत्याशी रामनाथ सिकरवार के बीच सट्टा चल रहा है। शुरुआत में भाजपा प्रत्याशी राजकुमार चाहर का सट्टा 45 पैसे बताया गया था, लेकिन अब गिरकर 25 पैसे पर आ गया है। सूत्रों के मुताबिक सट्टा बाजार में सीकरी से गठबंधन कांग्रेस प्रत्याशी रामनाथ सिकरवार का भाव तीन रुपए चल रहा है। सट्टा बाजार में जिसका भाव कम होता है, उसकी जीत उतनी ही पक्की मानी जाती है। सट्टा बाजार का अनुमान है उत्तर प्रदेश में भाजपा को काफी सीटें मिलेंगी। इसका भाव दो रुपए चल रहा है। समाजवादी पार्टी पर भी सट्टा लगाया गया है। बताया जाता है सट्टे बाजार में कांग्रेस को दो सीटें दी जा रही हैं, बसपा को भी सीटें दी जा रही हैं और समाजवादी पार्टी की सीटों में भी बढ़ोतरी दिखाई जा रही है। ये सट्टा बाजार है। जिस तरीके से क्रिकेट के खेल पर सट्टा लगता है, उसी तरीके से राजनीति के खेल पर भी सट्टा लगता है। सट्टा बाजार गर्म है। समूची खबर सूत्रों के हवाले से है। चुनावों में जहां मतदाताओं की भूमिका होती है, नेताओं की भूमिका होती है, वहीं सट्टेबाज भी सक्रिय हो जाते हैं। चुनाव संपन्न होते जा रहे हैं, सट्टेबाज भी सक्रिय होते जा रहे हैं। सट्टा बाजार में माना जाता है कि जिसका भाव कम है उसके जीतने की संभावना उतनी ही अधिक मानी जाती है।
आगरा में भी सट्टाबाज चुनावों के चलते सक्रिय हो गए हैं। आगरा लोकसभा और फतेहपुर सीकरी लोकसभा पर सट्टेबाज सट्टा लगा रहे हैं। फतेहपुर सीकरी लोकसभा से भाजपा प्रत्याशी राजकुमार चार का भाव 25 पैसे रखा गया है। आकलन किया जा सकता है भाव बेहद कम है। क्या कुछ होगा इसका पता तो 4 जून को चलेगा, लेकिन सट्टेबाज भी कहीं ना कहीं इशारा करते नजर आ रहे हैं। अपने साथी अखिलेश दुबे के साथ राकेश कनौजिया, sea news agra.
आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल sea news के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।